दोस्तो जब भी आपको इस फॉम में दोस्तो जब भी आपको इस फॉम में दीखे कोश्चन तो आपको स्रिफ करना है क्या जादे इसको हम एड नहीं करेंगे दोस्तो स्रिफ आपको कोश्चन को देखती ही आप इस कोश्चन को देखती ही देखी क्या करना है बस देखना है क कितनो number हे ठीक है दोस्तो टीक है थीरी है 3 कितने डीजित है एक दो तीन चार ठीक है दोस्तो चार बार है तो हम चार लिखेंगे अब देखें कितने बार है दोस्तो देखें कितने बार है तीन बार है थी तो यहां पर तीन लिख लिया ठीक है अब यहां पर आपको देखना है कि यहां पर देखें कितने बार है यहां 2 बार है 3, यहां पर आपको देखना है कि कितने बार 3 है, यहां पर 1 बार है, ठीक है दोस्तों, अब आपको क्या करना है, 3 बन जा 3 हो गया, ठीक है friends, अब 3, 3, 2 जा 6 हो गया, फिर 3, 3 जा 9, ठीक है, फिर 3, 4 जा 12, ठीक है friends, बस आपका एंसर आ गया, मतलब आपको करना क बस आपको नंबर देखना है कि काम से नंबर जो नंबर है कितने बार मतलब चल रहा है ठीक है इसको आप सिरियल से प्लस नहीं करेंगे कितना लोग एसे होते हैं जब भी आपको इस फॉर्म में कोशन दिखता है तो सारे लोग क्या करते हैं क्या गलती कर लेते हैं कि 0.33333 है फिर से वो सारे नंबर को फिर इस तरह से इस तरह से लिखते हैं फिर इस तरह से सारे नंबर को लिखते हैं और फिर add करने लगते हैं ठीक है दोस्तों मगर आपको add नहीं करना इस तरह से plus नहीं करना है बस जिरिफ आपको नंबर देखना है कि जिसे 3 है तो 3 आपको देखना ह में 3, 3 damage 6, ठीक है दोस्तो, 3 USC nine, then three cast whoever 12, ठीक है दो आप यहां पे देखना है कि Maximum, ठीक है दोस्तो, जादे से जादे कौन है यहां पे आपको देखना है जिसे देखी है Maximum always look at minimum. आपको देखना है में कितनी नंबर के बाद आपका जो पॉइंट लगा हुए दोस्तों दसमलों है वो आपको देखना है ठीक है कम से नहीं देखेंगे जादे वाला देखेंगे कि कितने नंबर के बाद जो जादे नंबर है दोस्तों कितने नंबर के बाद आपका जो दसमलों लगा हुआ वो आपको देखना है ठीक है maximum number ठीक है दोस्तो तो maximum आप देख रहे हैं कि एक, दो, दो, तीन, चार, चार नमबर के बाद आपका point लगा हुँआ धोस्तो तो चार नमबर के बाद point लगा देंगे ठीक है एक, दो, तीन, चार ठीक है, यह रहाँ पर point लगा लेगे, तो यह देखिए आपका question देखते ही दोस्तों आपका answer आया है की नहीं दोस्तों हम नहीं कहते हैं कि आपका simplification का question नहीं आता है यानि मतलब सबको आता है दोस्तों मगर हाँ अगर हमें trick पता होता है दोस्तों तो हमें और भी time मिल जाता है और अच्छे से समझने के लिए time इसलिए दोस्तो अगर हम कोई competition exam की अगर तयारी हम करते हैं तो हमें एक trick पता होना बहुत जरूरी है ठीक है दोस्तो तो उमीद करता हूँ आपको जब भी इस type से question देगा दोस्तो तो आप सिर्फ number देखेंगे कि कितने बार digit है दोस्तो आप सिर्फ digit देखेंगे कि कितने बा